इस मॉड्यूल में हम Research Design के बारे में प्राइमरीली गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए या इसको कॉन्टेक्स्ट में रखने के लिए ज़रूरी है कि हम तीन टर्मिनोलॉजीज़ का आपस में ताल्लुक़ जो है इसको समझ लें। Research Methodology, Research Design और Research Method, ये आपस में किस तरह से मुंसलिक हैं। फिर हम इसमें ताकि Research Design की एक्चुअल प्लेस का अंदाज़ा कर सकें और उसके कॉन्सेप्ट को समझ सकें। अगर आप इन तीनों चीज़ों का आपस में एक ताल्लुक़ देखना चाहें तो इनमें सबसे ब्रॉडर टर्म जो है वो Research Methodology है। अगर आप इसका अनियन बनाएं या एक शेप बनाएं तो सबसे बाहर वाले सर्कल में Research Methodology आएगी। Research Methodology के अंदर फिर हम रिसर्च डिज़ाइंस का जिक्र करेंगे और उन Research Design के आगे मुंसलिक फिर रिसर्च मेथड्स होते हैं। ठीक है, सो आप इस इस सीक्वेंस में इसको समझने की कोशिश करिएगा। Research Methodology से मुराद ब्रॉडर फ्रेमवर्क ऑफ रिसर्च या आपकी रिसर्च अप्रोच है जिसके साथ आप रिसर्च को एड्रेस करना शुरू करते हैं। इसके अंदर बुनियादी तौर पे हम रिसर्च की फ़िलासफ़ी जो है उससे आगाज़ करते हैं मेथडोलॉजी के अंदर। यानी आप बताएंगे कि आपकी रिसर्च जो है वो पॉजिटिविस्ट पैराडाइम में है या इंटरप्रेटिविस्ट पैराडाइम में है या क्रिटिकलिस्ट पैराडाइम में है। सो पैराडाइम ऑफ रिसर्च जो है उसको देखेंगे। फिर उसके बाद जो ओवरऑल लॉजिक है आपकी रिसर्च के पीछे, जिसको आप अमूमन theoretical background of the study या कहते हैं, और फिर उसका कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर होता है। तो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इसमें जो आपकी रिसर्च का थ्योरेटिकल बैकग्राउंड है वो डिफ़ाइन करने की आप कोशिश करते हैं। आप देखिए कि हमने अभी तक रिसर्च के थ्योरेटिकल लॉजिक और रिसर्च की फ़िलासफ़ी जो है उसको डिफ़ाइन करने की कोशिश की है। इनमें से आगे हम इन्फर करते हैं कि हम कौन सा Design इसके लिए सूटेबल होगा, या फिर हम देखना चाहेंगे कि कौन से मेथड्स इस्तेमाल किए जाएंगे इन इन चीज़ों को आगे एड्रेस करने के लिए। सो ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में अगर आप देखिए तो जैसे स्लाइड बता में लिखा हुआ भी है कि हम रिसर्च की फ़िलासफ़ी और रिसर्च के थ्योरेटिकल लॉजिक को जब हम डिफ़ाइन करते हैं तो हम कहते हैं कि हम रिसर्च की मेथडोलॉजी का जिक्र कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे मैं ये कहूँगा कि मैं कंस्ट्रक्टिविस्ट पैराडाइम में एक रिसर्च करना चाहता हूँ।
जिसमें एम्फेसिस जो है वो क्वालिटेटिव डाटा पे होगा मेरा, और उस क्वालिटेटिव डाटा में मौजूद जो मेरा प्रेमिसेस है टॉपिक में दिया हुआ, वो प्रेमिस जो है बुनियादी तौर पे वो किन वेरिएबल्स के साथ मुंसलिक है, किन के ज़रिए से मैं उसको इंटरप्रेट करना चाहता हूँ। तो इन चीज़ों को जब मैं डिफ़ाइन करूँगा तो ये आ गया Research Methodology का जिक्र आ गया। अब जो कुछ मैंने यहाँ बयान किया इसको कैरी आउट करना हो, कंडक्ट करना हो, तो इसके लिए फिर हम Research Design उसका डिस्क्राइब करते हैं। और Research Design बेसिकली स्ट्रक्चर के मुतल्लिक गुफ्तगू है, रिसर्च का स्ट्रक्चर। रिसर्च के स्ट्रक्चर से यहाँ क्या मुराद है? ऐसी डिसीजन मेकिंग जिसमें आप रिसर्च के ऑब्जेक्टिव्स को सामने रखते हुए आप देखते हैं कि आप किस तरह का डाटा इकट्ठा करेंगे, किन लोगों से ये डाटा इकट्ठा करेंगे, यानी सैम्पलिंग स्ट्रेटजी, और सबसे अहम बात उसकी टाइमलाइन क्या होगी। किसी भी रिसर्च में ये बहुत अहम डिसीजन होता है कि किन से डाटा लेना है, किस पॉइंट ऑफ टाइम पे लेना है, किस सीक्वेंस में डाटा इकट्ठा करना है। इन चीज़ों को डिस्क्राइब करते हैं, हम कहते हैं कि हम Research Design को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं। Research Design में मिसाल के तौर पे मैंने यहाँ स्लाइड पे आपको दिया हुआ है, जैसे क्वाजी एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइंस में अगर आप देखें तो हम कहते हैं Research Design किस चीज़ का नाम है कि मैंने लोगों से कोई इंटरवेंशन करनी है और उसका इफ़ेक्ट देखना है। तो मैं कहूँगा कि इंटरवेंशन से मुराद आप यूँ कह लीजिए कि मैंने लोगों को रीडिंग का तरीका सिखाना है और मैं देखना चाहता हूँ कि रीडिंग का तरीका सिखाने से उनकी रीडिंग में क्या फ़र्क आता है। तो रीडिंग का तरीका जो सिखा रहा हूँ ये इंटरवेंशन कहलाएगी। इससे पहले मैं एक प्री टेस्ट लूँगा, फिर उनको रीडिंग का तरीका सिखाऊंगा जिसको आप मैनिपुलेशन कह लें, इंटरवेंशन कह लें, और फिर इसके बाद एक पोस्ट टेस्ट लूँगा। प्री टेस्ट किस वक्त लेना होगा, दरमियान में कितनी ड्यूरेशन की मैं इंटरवेंशन करूँगा, फिर पोस्ट टेस्ट लूँगा, एक प्री टेस्ट लूँगा, एक पोस्ट टेस्ट लूँगा या एक से ज़्यादा लूँगा। प्री टेस्ट और पोस्ट टेस्ट के दरमियान कितने हफ्तों का या कितने महीनों का गैप होगा, इंटरवेंशन कितने सेशंस पे मुश्तमिल होगी, कौन से लोग मेरे एक्सपेरिमेंटल ग्रुप का हिस्सा होंगे, कौन से लोग मेरे कंट्रोल ग्रुप का हिस्सा होंगे, मैं लोगों को ग्रुप्स में कैसे असाइन करूँगा, किन लोगों को एक्सपेरिमेंटल ग्रुप में डालूंगा, किन को मैं कंट्रोल ग्रुप में डालूंगा। ये तमाम फैसले जो हैं ये Research Design कहलाता है। आप देखिए मैंने जो बातें कही थी, सैम्पलिंग, डाटा कलेक्शन के तरीके, उसके बाद टाइम लाइन के किस टाइम लाइन पे किस पॉइंट ऑफ टाइम पे कौन सा डाटा आएगा, कितनी दफ़ा एक चीज़ का डाटा आएगा, ये तमाम फैसले Research Design कहलाता है जी। और फिर तीसरी चीज़ जो Research Methods है, Research Methods बुनियादी तौर पे इन सब से अपने मीनिंग में नैरो चीज़ है और उससे मुराद हमारी सिंपल इतनी सी है कि जब मैं Design Method की बात करता हूँ तो मैं डाटा कलेक्शन टूल्स की बात कर रहा होता हूँ। डाटा कलेक्शन टूल्स कौन से होंगे, उन टूल्स के ज़रिए से किस नौइयत का डाटा मेरे पास इकट्ठा होगा, उस डाटे को मैं किस तरह से एनालाइज़ करूँगा, उस एनालाइज डाटे के के बेस पे जो रिज़ल्ट मिलेंगे तो उनकी इंटरप्रिटेशन किस तरह से करूँगा। सो डाटा कलेक्शन का जितना प्रोसीजर है, फिर उसका एनालिसिस का, उसके इंटरप्रिटेशन का, इन चीज़ों को हम डिफ़ाइन करेंगे तो हम कहेंगे हम Research Method बता रहे हैं। और एक स्टडी में मुख्तलिफ रिसर्च क्वेश्चंस या हाइपोथेसिस को एड्रेस करने के लिए आप मल्टीपल तरीक़ मल्टीपल टूल्स यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल एनालिसिस इस्तेमाल कर सकते हैं और हर एनालिसिस को इंटरप्रेट कर सकते हैं इंडिपेंडेंटली भी और एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हुए भी इंटरप्रेट कर सकते हैं। ये जो काम हम जो भी मैंने सारे आपके सामने रखे इनको करते हैं तो हम कहते हैं कि हम Research Methods जो हैं इसको डिफ़ाइन कर रहे हैं। तो इस लिहाज से अगर आप इनकी हायरार्की बनाएं, एक सीक्वेंस बनाएं, तो Research Methodology सबसे ब्रॉडर चीज़ हो गई, उसके अंदर Research Design है और Research Design के अंदर फिर Research Methods होते हैं। सो इस डिफ्रेंसिएशन को आपने ज़हन में रखना है, तो फिर हम इसके आने वाले मॉड्यूल्स में हम Research Design की गुफ्तगू इस कॉन्टेक्स्ट में करेंगे।